आज के टॉपिक में जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे जो आपके इंपॉर्टेंट विलोम शब्द पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में। तो मैंने आपको पिछली क्लास में भी कुछ क्वेश्चन करा दिए थे इससे रिलेटिव, और इसमें आपके कुछ आगे क्वेश्चन कराने वाला हूं। तो अगर आप JuniorAssistant की तैयारी कर रहे हैं या किसी और एग्जाम्स की, तो ये सारे आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आपको आगे कराने वाला हूं, चाहे वो आपको कोई सा भी एग्जाम्स हो, UPSSSC का हो या किसी अदर एग्जाम्स हो, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, और कोई भी हमें क्वेरी चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताया करें। देखिए निष्कुल्स का विलोम है, तो निष्कुल्स का विलोम अगर यहाँ पर बात करें निष् निष्कलुष का विलोम क्या होगा, तो देखिए निष्कलुष का जो विलोम होता है वो होता है आपका कैलुस, ठीक है। क्या होता है? कैलुस। और देखिए अगर कुख्यात की बात करूं तो कुख्यात का जो विलोम होता है वो होता है विख्यात। तो इनको भी नोट करते चलना, यहाँ पर मैं लिखवाता चलूँगा जो आपके पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। और देखिए कृतधन का जो विलोम होता है वो होता है कृतज्ञ, कृतज्ञ, तो इसको भी नोट कर लेना। और देखिए तो जितने भी इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपके मोस्ट होते हैं ये, क्योंकि इसी में से आपके क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ठीक है, तो कुलुस हो गया। अगर कड़वे की बात करूं तो कड़वा का विलोम क्या होगा? देखिए कड़वा का जो विलोम होगा तो मीठा होगा। क्या होगा? मीठा, यानी कि मीठे का विलोम क्या होगा? कड़वा। तो एक दूसरे के विलोम ये ऊपर होंगे। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कौन सा शब्द ऐहिक शब्द का विलोम है, तो ऐहिक का हमें विलोम बताना है। देखिए ऐहिक का जो विलोम होता है तो वो होता है, देखिए अगर ऐहिक की बात करूं तो ऐहिक का जो भौतिक का विलोम क्या, पहले यहाँ पर ऑप्शन है भौतिक, तो भौतिक का विलोम होता है आध्यात्मिक, ठीक है। तो देखिए इनको नोट करते चलना क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन आपके बार बार रिपीट होते रहते हैं, तो इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट करते चलना है, ठीक है। देखिए तो भौतिक का भौतिक का विलोम क्या होता है, तो भौतिक का जो विलोम होता है वो होता है आध्यात्मिक, ठीक है। क्या होता है? आध्यात्मिक। तो इसको भी यहाँ पर नोट करते चलना, आध्यात्मिक। और देखिए यहाँ पर भौतिक का आध्यात्मिक और सांसारिक जो विलोम होता है वो होता है, देखिए लौकिक का सांस्कारिक होता है विलोम। लौकिक का जो विलोम होता है वो होता है सांस्कारिक, ठीक है। अब यहाँ पर पूछा था ऐहिक, तो ऐहिक का जो विलोम होता है वो होता है पारलौकिक, ठीक है। क्या होता है? पारलौकिक। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, आकर्षण का विलोम क्या होगा? तो आकर्षण का विलोम की अगर यहाँ पे बात करें, आकर्षण, देखिए आकर्षण का जो विलोम होगा वो होगा विकर्षण, ठीक है। क्या होगा? विकर्षण। देखिए कर्षण का विलोम क्या होता है? तो कर्षण का मतलब, कर्षण का अर्थ होता है जोती गई जमीन या हल चलाना, ठीक है। तो यहाँ पर इस कर्षण होता है जोती गई जमीन या हल चलाना, जोती गई जमीन, ठीक है, जोती गई जमीन या हल चलाना। तो यहाँ पर इनके अर्थ दिए हैं। देखिए अपमान का अगर यहाँ पे विलोम की बात करें तो अपमान का होता है सम्मान, ठीक है। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। देखिए घर्षण का अर्थ क्या होता है? घर्षण का अर्थ होता है घिसना, ठीक है। ये इसका यहाँ पर अर्थ दिया है, तो इसका अर्थ होता है घिसना, इसका अर्थ होता है। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना, यहाँ भी इसका अर्थ दिया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्प में से कौन सा शब्द सरल शब्द का विलोम है? तो सरल का यहाँ पर विलोम बताना है। देखिए सरल का जो विलोम होता है, अगर सरल के विलोम की बात करें, देखिए तो सरल का विलोम होता है निरर्थक। क्या होता है? निरर्थक होता है। और वक्र का, देखिए वक्र का यहाँ पे अगर बात करें तो सरल का आपका निरर्थक का क्या होता है? सरल, सरल का निरर्थक। और वक्र की अगर बात करूं तो वक्र का जो विलोम है, वक्र यानी कि कुटिल वक्र, ये कठिन के यानी कि कुटिल और वक्र, ये कुटिल और जो वक्र हैं ये कठिन, ठीक है। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए विकल्प में अमृत का विलोम, तो अमृत का विलोम क्या होता है? देखिए अमृत का विलोम होता है विष, तो अमृत का विलोम होता है विष, ठीक है। देखिए यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और यहाँ पे सुधा की बात करूं तो सुधा जो है अमृत का पर्यायवाची है, यानी कि अमृत का क्या है? पर्यायवाची है। तो ये पर्यायवाची है अमृत का। जलज कमल का पर्यायवाची है, ठीक है, ये कमल का पर्यायवाची है, कमल का पर्यायवाची है, ठीक है। और देखिए भय का जो विलोम होता है वो होता है साहस, ठीक है। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विलोम सुमोलित नहीं है? तो विलोम शब्द कौन सा सुमोलित नहीं है? देखिए अगर पहला देखें प्राचीन पौराणिक प्राचीन, तो पौराणिक प्राचीन सुमोलित नहीं है क्योंकि पौराणिक का विलोम जो होगा वो यहाँ पर अगर बात करें तो वो होगा अपौराणिक। ठीक है, क्या होगा? अपौराणिक। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना, अपौराणिक इसका होगा। ठीक है, बाकी उग्र का सौम्य होता है ये भी सही है, कनिष्ठ का ज्येष्ठ होता है ये भी सही है, ध्वंस का निर्माण होता है तो ये भी सही है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तामसिक का विलोम क्या होगा? तो तामसिक का विलोम, देखिए तामसिक का विलोम की अगर बात करूं तो तामसिक का विलोम जो होता है वो होता है सात्विक। ठीक है, क्या होता है? सात्विक। अब देखिए अभय का जो विलोम होता है वो होता है भयभीत। ठीक है, भयभीत। और दृढ़ का जो विलोम होता है वो होता है अदृढ़। ठीक है, अदृढ़। और सामिष का जो विलोम होता है वो होता है निरासामिष। ठीक है, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर, निरामिष, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से अमृत का विलोम क्या होगा? तो अमृत का जो विलोम होता है अगर इसकी बात करें, देखिए अमृत का विलोम होता है अभी बताया था मैंने विष। ठीक है, क्या होता है? विष होता है। और देखिए ये मर्त्य जो है ये अमर का विलोम है। ठीक है, किसका है? अमर का विलोम है मर्त्य। ठीक है, तो यहाँ पर इस चीज़ को नोट करना, ये अमर जो है ये मर्त्य का विलोम है। ठीक है, चलिए निम्नलिखित में से निंदा का विलोम क्या होगा? तो निंदा की अगर यहाँ पे बात करूँ, निंदा, तो निंदा का जो विलोम होता है वो होता है स्तुति। ठीक है, क्या होता है? स्तुति। तो यहाँ पर इसको नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन है आकाश का विलोम। तो आकाश का जो विलोम होता है वो होता है पाताल। ठीक है, क्या होता है? पाताल। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। देखिए यहाँ पे अगर बात करूँ अनर्थ का जो विलोम होता है वो होता है अर्थ। ठीक है, क्या होता है? अर्थ। और अनक का जो विलोम होता है वो होता है अघ। ठीक है, अघ। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए पृथ्वी का विलोम बताइए। तो पृथ्वी का विलोम, देखिए पृथ्वी का जो विलोम होता है अभी बताया था, तो पृथ्वी का विलोम क्या होता है? आकाश। ठीक है, क्या होगा? आकाश। देखिए यहाँ पर क्या पूछा था, आकाश का विलोम पाताल। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसमें कंफ्यूजन होता है। तो पृथ्वी का विलोम क्या होगा? आकाश होगा। ठीक है, चलिए देखिए गोचर का विलोम क्या होता है, तो होता है अगोचर। यहाँ पर इसको भी नोट कर लेना, अगोचर। और देखिए तो यहाँ पर अब एक चीज, लौकिक का विलोम क्या होता है, अलौकिक, ठीक है, अलौकिक, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। और यहाँ पर अभी बताया था मैंने, तो पाताल का क्या है आपका, देखिए यहाँ पर ये कंफ्यूजन रहता है, ठीक है, तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। तो पृथ्वी अगर आता है तो आकाश होगा, अगर पाताल आकाश पूछता है तो पाताल होगा, ठीक है, तो इस चीज़ को भी यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, संतोष का, संतोष का विलोम। तो संतोष का विलोम यहाँ पर क्या होगा, देखिए संतोष के विलोम की बात करूं तो यहाँ पर असंतोष होगा, ठीक है, क्या होगा, असंतोष इसका विलोम होगा, ठीक है। देखिए अस्वीकार का विलोम क्या होता है, स्वीकार, ठीक है, स्वीकार का विलोम क्या होता है, अस्वीकार, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। और ऐसर का, ऐसार का विलोम क्या होता है, तो उसका होता है सार गर्भित, ठीक है, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। और देखिए और सहयोग का विलोम असहयोग, सहयोग का विलोम असहयोग होता है, ठीक है, तो इनको भी नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, जटिल का विलोम। तो जटिल का जो विलोम होगा वो सरल होगा, क्या होगा, सरल होगा, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे अगर बात करूँ टेढ़ा का विलोम क्या होगा, तो टेढ़ा का विलोम जो होगा वो आपका सीधा होगा, ठीक है। और कठिन का जो विलोम होता है वो कुटिल होता है, क्या होता है, कुटिल होता है, जो यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, तो इसको भी नोट करना। देखिए स्तुति का विलोम, तो स्तुति के विलोम की अगर यहाँ पे बात करूँ तो स्तुति का विलोम जो होता है वो होता है है, क्या होता है, है होता है। और हास का विलोम होता है रुदन, हास का विलोम रुदन होता है। और हानि का विलोम लाभ होता है, ठीक है, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। उसका बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, जड़ का विलोम। तो जड़ का जो विलोम होता है वो चेतन होता है, ठीक है, क्या होता है, चेतन होता है। और जल का विलोम थल होता है। और देखिए मूर्ख का विलोम जो होता है वो पंडित होता है, ठीक है, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना।
अगला क्वेश्चन है, लेखिक का विलोम बताना। तो लेखिक का जो विलोम होता है अभी बताया था मैंने, तो वो होता है अलेखिक, अलौकिक, ठीक है। तो लौकिक का विलोम अलौकिक होता है, ठीक है। तो यह देखिए यहाँ पर कुटिल की बात करूँ तो कुटिल का विलोम सरल होता है, ठीक है। सांस्कारिक का विलोम पालौकिक होता है, क्या होता है? पालौकिक। तो इसको भी नोट कर लेना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, श्याम को भगवान पर जितनी अनुरक्ति है उसकी पत्नी उतनी ही भगवान पर थी। तो रेखांकित शब्द में विपरीत अर्थ वाले शब्द से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पर क्या आएगा? देखिए श्याम को भगवान पर, देखिए यहाँ पर विलोम शब्द मतलब अनुरक्ति, तो जितनी अनुरक्ति का मतलब यहाँ पर पूछा तो अनुरक्ति का जो विलोम होगा वो यहाँ पर विरक्ति आएगा, ठीक है। क्या आएगा? विरक्ति आएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए श्याम को भगवान पर जितनी अनुरक्ति थी उसकी पत्नी को उतनी ही भगवान पर क्या थी? विरक्ति, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा विरक्ति। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से असंगत विलोम शब्द कौन सा है? तो यहाँ पर बताना है गलत कौन सा। देखिए यहाँ पर अगर बात करें घात प्रतिघात ये भी सही है, प्रसारण संकोचन ये भी सही है, खग मृग तो ये भी सही है, लेकिन यहाँ पर देखें शाश्वत सदैव, तो सात्वत ससेव यहाँ पर गलत है। तो यहाँ पर शाश्वत के साथ क्या आएगा विलोम शब्द? नैश्वर। तो इसका विलोम क्या होता है? नैश्वर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन है, रिजु का विलोम है। तो रिजु का विलोम क्या होता है? देखिए रिजु की यहाँ पे अगर बात करूँ तो रिजु का विलोम होता है वक्र, ठीक है। क्या होता है? वक्र होता है। और सीधा का विलोम उल्टा, इसको भी यहाँ पर नोट करें, सीधा का विलोम उल्टा, ठीक है। और सरल का, सरल का विलोम क्या होता है? कठिन होता है। तो इनको भी नोट करते चलना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, व्यास का विलोम। तो व्यास का जो विलोम होता है वो क्या होता है? देखिए व्यास का विलोम होता है समास, ठीक है। क्या होता है? समास होता है। और संक्षेप का विलोम विस्तृत होता है, ठीक है। क्या होता है? विस्तृत होता है। और लघु का विलोम दीर्घ होता है, ठीक है। क्या होता है? दीर्घ होता है। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। उसके बाद बेमनस्य का विलोम शब्द होगा। तो बेमनस्य का विलोम जो होता है वो क्या होता है? देखिए बेमनस्य का विलोम होता है सौमनस्य, ठीक है। क्या होता है? सौमनस्य। अनभिज्ञ शब्द का विलोम रूप है। तो अनभिज्ञ शब्द का विलोम जो है वो क्या है? तो अनभिज्ञ का होता है अभिज्ञ, ठीक है। क्या होता है? अभिज्ञ होता है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हर्ष का विलोम बताइए। तो हर्ष का जो विलोम होता है वो होता है विषाद। ठीक है, क्या होता है? विषाद होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय लोक जीवन में योग का विलोम शब्द। देखिए योग का जो विलोम होता है तो वो होता है भोग। ठीक है, क्या होता है? भोग होता है। देखिए रोग की बात करूँ तो रोग का विलोम होता है नीरोग। ठीक है, तो इसका क्या होता है? नीरोग होता है। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। ठीक है, ये दोनों विलोम है आपस में। अगला क्वेश्चन है, उसका उत्तरीय उस पर बहुत ऊंच जांच जांच रहा है। तो उत्तरीय का विलोम, देखिए उत्तरीय का विलोम जो होता है वो होता है अधोवस्त्र। ठीक है, तो यहाँ पर इसका तो इसका विलोम क्या होगा? अधोवस्त्र। देखिए उत्तरीय जो होता है एक प्रकार के कपड़े होते हैं। ठीक है, एक प्रकार के कपड़े होते हैं जो कंधे पर यानी कि रखा जाता है, अंगोछा वगैरह होते हैं। ठीक है, चलिए लंबी योग साधना से उसका ओजस्वी चेहरा देखते ही बनता है। तो यहाँ पर देखिए ओजस्वी का विलोम क्या होता है, तो ओजस्वी का विलोम की अगर यहाँ पे बात करें तो ओजस्वी का जो विलोम होता है यानी कि वो होता है निस्तेज। तो यहाँ पर निस्तेज यानी कि कांतिहीन, तो यहाँ पर देखिए कांतिहीन होगा। ठीक है, तो इसका विलोम क्या होगा? कांतिहीन होगा। मलिन का विलोम, देखिए मलिन का विलोम जो होता है वो पवित्र होता है। ठीक है, क्या होता है? पवित्र होता है। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन है, जैन मत को मानने वाले श्वेतांबर। तो श्वेतांबर का जो विलोम होता है वो होता है दिगंबर। ठीक है, क्या होता है? दिगंबर होता है। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। देखिए अंबर का विलोम जो होता है वो होता है अवनी। क्या होता है? अवनी। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना, अवनी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, उस कृपण व्यक्ति के चर्चे दूर दराज तक होने लगे। तो यहाँ पर देखिए कृपण का विलोम क्या है, तो कृपण का जो विलोम है अगर उसकी बात करें तो वो होता है दानी। ठीक है, क्या होता है? दानी होता है। अर्पण का विलोम, अर्पण का विलोम जो होता है वो होता है ग्रहण। ठीक है, ग्रहण होता है। और यहाँ पे सूरवीर का जो विलोम होता है वो होता है कायर। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। ठीक है, ज्येष्ठ, तो ज्येष्ठ मास में निर्जला एकादशी का व्रत बहुत कठिन होता है। तो देखिए ज्येष्ठ का जो विलोम होता है तो यहाँ पर पूछा है, कहने का मतलब ये हो गया, तो ज्येष्ठ का विलोम यहाँ पर हमें बताना है। तो ज्येष्ठ का विलोम जो होगा वो कनिष्ठ होगा। ठीक है, क्या होगा? कनिष्ठ होगा। देखिए आदर्श का विलोम जो होता है वो होता है यथार्थ। क्या होता है? यथार्थ होता है। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। उसके बाद उद्दत का विलोम, तो उद्दत का विलोम क्या होगा? देखिए उद्दत के विलोम की बात करूं तो इसका विलोम होगा विनीत। ठीक है, क्या होगा? विनीत होगा। देखिए उत्तम का विलोम, उत्तम का विलोम जो होता है वो आपका अधम होता है। क्या होता है? अधम होता है। और देखिए कोमल का विलोम की यहाँ पर बात करूँ तो कोमल का कठोर होता है, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विपरीतार्थक शब्द चुनिए। तो शोषक का विलोम यहाँ पर हमें बताना है। देखिए शोषक का जो विलोम होता है वो होता है पोषक, ठीक है। क्या होता है? पोषक होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रसारण में विलोम शब्द है। तो प्रसारण, देखिए प्रसारण का विलोम शब्द जो होगा यहाँ पर अगर बात करूँ तो प्रसारण का हो सकता है आकुंचन या संकुचन, तो यहाँ पर इसको नोट कर लेना, आकुंचन या संकुचन दोनों हो सकते हैं, ठीक है। देखिए आरक्षण के विलोम क्या होता है, तो आरक्षण का विलोम की अगर यहाँ पे बात करूँ तो वो होता है अनारक्षण, अनारक्षण, ठीक है। कर्कश का विलोम, तो कर्कश का विलोम क्या होता है? देखिए कर्कश के विलोम की अगर बात करें तो कर्कश का जो विलोम होता है वो होता है मधुर। क्या होता है? मधुर, ठीक है। श्री गणेश का विलोम, तो श्री गणेश का विलोम क्या होता है? देखिए श्री गणेश यानी कि इति इति श्री श्री गणेश का विलोम जो होता है, तो यहाँ पर अगर बात करें तो वो होता है इति श्री, ठीक है। श्री गणेश का विलोम क्या होता है? इति श्री होता है। चलिए उचित विलोम शब्द का चयन कीजिए। तो अर्वाचीन का विलोम क्या होता है? देखिए अर्वाचीन की अगर यहाँ पे बात करें तो अर्वाचीन का जो विलोम होता है वो होता है प्राचीन, ठीक है। क्या होता है? प्राचीन होता है। चलिए रिजु का विलोम, तो रिजु का विलोम क्या होता है? देखिए रिजु के विलोम की अगर बात करूं तो रिजु का विलोम होता है वक्र, ठीक है। क्या होता है? वक्र होता है। सरल, तो सरल देखिए सरल कठिन, सरल का विलोम कठिन, तो सरल का जो विलोम होता है वो कठिन होता है, ठीक है। और सीधा का विलोम क्या होता है? वो टेढ़ा होता है। क्या होता है? टेढ़ा होता है, ठीक है। अर्ध का विलोम, तो अर्ध का जो विलोम होता है वो क्या होता है? देखिए अर्ध के विलोम की यहाँ पे अगर बात करें अर्ध का विलोम, तो अर्ध, अर्ध का देखिए अर्ध का विलोम जो होता है यहाँ पे अगर बात करूँ तो वो होता है ऊपरी, ऊपरी होता है, जो कि यहाँ पे देखिए दिया नहीं है, ऊपरी इसका विलोम होता है, ठीक है। पूर्ण का विलोम क्या होता है? तो पूर्ण का विलोम होता है अपूर्ण, अपूर्ण होता है और समाप्त का जो विलोम होता है वो प्रारंभ होता है, ठीक है। और खत्म का जो विलोम होता है वो होता है शुरू। तो यहाँ पर अध का विलोम नहीं दिया है ऑप्शन में, यानी कि इसका ऊपरी होता है पर, ठीक है, क्या होता है? ऊपरी इसका विलोम होता है। तो इनको नोट कर लेना, ये आपके सारे क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे गए हैं और इसी प्रकार क्वेश्चन आपके रिपीट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, पिछली क्लास नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो चलिए कुछ मिलेंगे कल इसमें आगे के क्वेश्चनों के साथ, तो बने रहें हमारे साथ अगर चैनल पर नए हो, ठीक है। और कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो कमेंट में हमें ज़रूर बताया करें, और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।